नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। हम हमेशा ही आप लोगों के लिए रोचक जानकारी के वीडियो लाते ही रहते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए हस्तरेखा शास्त्र का एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी का वीडियो लेके आए हैं, जो विशेषकर युवा वर्ग वालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हस्तरेखा शास्त्र में बताया गया है कि यदि जब कभी भी आपके हाथों में दो प्रकार के परिवर्तन होते हैं, पहला परिवर्तन यदि आपके हाथों की खाल यानी कि लेयर ऊपर की निकलनी शुरू हो जाती है, कुछ समय होता है अपने जीवन काल में तीन या चार बार ऐसी स्थितियाँ आती हैं। दूसरा, यदि कभी आपको लगता है कि आपके हाथों का रंग बदल गया है, बिल्कुल लाल हो गया है या सफ़ेद वाइट हो गया है, तो वो स्थिति भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है, काफ़ी शुभ मानी गई है। इस स्थिति का फल क्या है यह भी हम बताएँगे और क्या करना चाहिए जब कभी ऐसा होता है वह भी आपको अंत में हम बताएँगे। वीडियो को अंत तक आप देखते रहिए। बताया गया है जब कभी भी आपके हाथों की खाल इत्यादि निकलने लगती है, विशेष तौर पर युवा वर्ग, युवा अवस्था में निकलती है और युवा वर्ग के लिए तो यह बहुत बड़ा शुभ सूचक माना जाता है। उन्हें माना जाता है कि तुरंत ही कोई बहुत अच्छी नौकरी इत्यादि प्राप्त होने वाली है, या कोई व्यापारी वर्ग है उसका व्यापार दूर दूर तक फैलने वाला है, या किसी का विवाह आदि नहीं हो रहा है तो उसका विवाह शीघ्र होने वाला है। कुल मिला के वास्तविक जीवन पे जो भी परिस्थितियां आपकी चल रही हैं उसमें कुछ न कुछ शुभ फल प्रदान आपको अवश्य ही होएगा। जो चीज आप चाहेंगे वह इस स्थिति में जब ऐसी घटना आपके हाथों में होगी तो उसका शुभ प्रतिफल आपको अवश्य ही मिलेगा। बताया गया है कि हाथों में माता सरस्वती, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास होता है। हम सुबह कराग्रे वस्त्रे लक्ष्मी करमध्ये सरस्वती वाला श्लोक भी पढ़ते हैं प्रातःकाल उठ के। तो बताया गया है कि यदि ऐसी स्थिति यदि आपकी आए तो बुधवार के दिन भगवान विष्णु के मंदिर पर जाकर आप उन्हें कमल का फूल या कोई सफेद रंग का फूल अवश्य ही चढ़ाएं, धूप दीप अगरबत्ती पूजा अर्चना वहां पे कर लें। यदि ऐसा नहीं कर पाते हैं तो शुक्रवार के दिन आप माता रानी के मंदिर पे जाएं, धूप दीप ज्योति आदि चलाएं, नारियल आदि वहां पे चढ़ा लें और सिंदूर माता रानी के चरणों में अवश्य ही चढ़ा दें। जब आपके साथ ऐसी परिस्थिति होती है तो कुछ समय ऐसा कुछ दो तीन वीक आप ऐसा कर सकते हैं। इसका शीघ्र ही तुरंत ही चमत्कारिक फल आपको प्राप्त होएगा, क्योंकि यह सिद्ध है और अपने जीवन में हम भी इस चीज़ को फॉलो कर चुके हैं, देख चुके हैं कि ऐसा होता है और ऐसा करने पे इसका प्रतिफल प्राप्त होता है। हमने लोगों को बताया, हमने तो स्वयं नहीं किया, लेकिन हाथ की खालें हमारी भी एक दो बार निकली हुई है, यह हम स्वयं भी देख चुके हैं। तो ऐसा होता है, सबके साथ होता है, अपने जीवन में तीन या चार बार होता है और जब कभी आपके साथ हो तो यह शुभ है। इसको कभी भी आप ये मत समझिए कि कोई आप में कोई बीमारी है, ये ठीक है, आप डॉक्टर आदि को दिखा सकते हैं, वो अपनी जगह पे है, किंतु इसके लिए आप जरूर यह चीज़ करिए, इसका शीघ्र ही आपको फल भी देखने में आ जाएगा। तो संक्षिप्त में हस्तरेखा की यह जो जानकारी आप लोगों को दी गई, यदि आप लोगों को पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं, नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत अच्छी अच्छी जानकारी के वीडियो हैं, बेल आइकन दबाइए, आपकी होम स्क्रीन पे आएँगे, आप उसका आनंद उठाइए। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।